नसीब जिनके ऊंचे और मस्त होते हैं, इम्तिहान भी उनके ज़बरदस्त होते हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है पंद्रह अक्टूबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में क्वेश्चन भी पूछोगे उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। और वहाँ पर मैं करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ बनाया हूँ और उस पर आप देख सकते हैं और फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगेगा तो फटाफट लाइक कर दीजिए, उत्साहवर्धन बढ़ाने का, हौसला बढ़ाने के लिए इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर कर दें दोस्तों। चलिए पहला क्वेश्चन है, अक्टूबर दो हज़ार अठारह में आयोजित प्रधानमंत्री विज्ञान प्रौद्योगिकी और इनोवेशन सलाहकार परिषद की पहली बैठक किसने की थी? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर है option D doctor K Vijay Raghavan. देखिए आपको बता दें कि प्रधानमंत्री विज्ञान प्रौद्योगिकी नवाचार सलाहकार परिषद की पहली बैठक नौ अक्टूबर दो हज़ार अठारह को नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। ठीक है, आपको बता दें कि भारत सरकार के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार डॉक्टर के विजय राघवन की अध्यक्षता में आयोजित किया गया था। विज्ञान और प्रौद्योगिकी नवाचार पर सलाह देने के लिए पैनल प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा तैयार किया गया था। ठीक है, अब यहाँ पे आपके माइंड में सवाल आ रहा होगा ये S T I A C है क्या? तो इसका सबसे पहले फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। इसका फुल फॉर्म है prime minister science technology and innovation council. ठीक है, P M S T I C. इसके बारे में जान लेते हैं आखिर ये है क्या। तो ये आपको फैक्ट पता होना चाहिए S T I A C के बारे में। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार अठारह को प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा प्रधानमंत्री के विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं नवाचार सलाहकार परिषद के गठन को मंजूरी दी गई है, जिसका नाम है P M S T I A C. ठीक है, और इस सलाहकार परिषद के अध्यक्ष जो है भारत सरकार के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार डॉक्टर के विजय राघवन को नियुक्त किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे आपको बता दें कि इस परिषद में टोटल इक्कीस मेंबर होंगे, जिसमें अध्यक्ष सहित नौ स्थायी सदस्य होंगे और बारह जो विशेष आमंत्रित सदस्य होंगे। ठीक है, तो नौ स्थायी होंगे, बारह विशेष आमंत्रित होंगे। दोस्तों आपको बता दें कि इस परिषद का मुख्य कार्य क्या है। विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं नवाचार से संबंधित सभी मामलों पर पीएम को सलाह देना, इनकी निगरानी करना तथा इन विषयों से संबंधित निर्णयों एवं नीतियों के निर्माण और कार्यान्वयन को सरल बनाना है। ठीक है, और यह परिषद विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं नवाचार का प्रयोग कर देश में व्याप्त सामाजिक आर्थिक समस्याओं को समाधान हेतु सरकार को सहयोगी देना। यहाँ पे आपको बता दें कि इस परिषद के गठन के पश्चात मंत्रिमंडल की वैज्ञानिक सलाहकार समिति और वैज्ञानिक प्रधानमंत्री की वैज्ञानिक सलाहकार समिति को भंग कर दिया गया है। ठीक है, तो अक्टूबर दो हज़ार अठारह में आयोजित प्रधानमंत्री विज्ञान प्रौद्योगिकी और इनोवेशन सलाहकार परिषद की पहली बैठक किसने की है? ये की है डॉक्टर के विजय राघवन। ठीक है, एस किरण कुमार की बात करें तो इसरो के चेयरमैन थे, लेकिन वर्तमान में इसरो के चेयरमैन कौन है? ये आपको फैक्ट याद है, डॉक्टर के सिवान है। ठीक है, इससे पहले एस किरण कुमार थे। तो वर्तमान में जो इसरो के चेयरमैन है वो डॉक्टर के सिवान, यहाँ पे कंफ्यूज मत होना आप, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताता हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें दोस्तों। वीडियो पसंद आया करे तो लाइक जरूर करें। टारगेट इक्कीस हज़ार लाइक्स का है, फटाफट लाइक करके अपना प्यार और सपोर्ट जरूर दिखाइए आज। अगला क्वेश्चन है, साहित्य में नोबेल पुरस्कार के विरोध के लिए न्यू अकादमी पुरस्कार किसने जीता है? दोस्तों साहित्य में नोबेल पुरस्कार के विरोध के लिए न्यू अकादमी पुरस्कार जीत लिया है मैरेसी कोंडे, ऑप्शन डी राइट है। देखिए 12 अक्टूबर दो अठारह को ग्वाडेलूपियन लेखक जो हैं मैरेसी कोंडे ने नोबेल साहित्य पुरस्कार के विरोध में एक वैकल्पिक पुरस्कार जीता। इस पुरस्कार को साहित्य में न्यू अकादमी पुरस्कार का नाम दिया गया है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि इस वर्ष जो है साहित्य का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया है, इस साल स्थगित कर दिया गया है और ये 117 साल के इतिहास में इसे दूसरी बार रोका गया है। इससे पहले जो 1943 में सेकेंड वर्ल्ड वार, द्वितीय विश्व युद्ध के को लेकर स्थगित कर दिया गया था। आपको बता दें कि नोबेल पुरस्कार प्रदान करने वाली संस्था एक सेक्स स्कैंडल में फंस गई थी, इस वजह से इस वर्ष ये नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया था, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आपको बता दें कि भारत को, को जो है सिर्फ एक बार नोबेल प्राइज मिला लिटरेचर में, साहित्य में। 1913 मिला था रविन्द्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के लिए पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत को पहली बार नोबेल साहित्य पुरस्कार किस क्षेत्र में मिला था, साहित्य में मिला था, किसके लिए मिला था? रविन्द्रनाथ टैगोर जी को गीतांजलि पुस्तक के लिए, ठीक है, 1913 में, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। अभी हाल ही में सारे नोबेल प्राइज़ मिल चुके हैं, तो उस पर मैं ट्रिक की भी वीडियो बना चुका हूँ, ट्रिक के माध्यम से। जस्ट यहाँ पे भी आई बटन पे आएगी, यहाँ पे आप क्लिक करके ज़रूर देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। और उसके अलावा मैं एक क्वेश्चन पे कुछ लोग कमेंट करते काफ़ी टाइम लेता हूँ, तो मैं टाइम इसलिए लेता हूँ ताकि आपका रिवीजन करा सकूँ। मैं आपको नई चीज़ें बताता रहूँगा लेकिन आप पुरानी चीज़ें भूल जाएंगे, इसलिए मैं चाहता हूँ कि पुरानी चीज़ें आपको फटाफट रिवीजन करा दिया करूँ, ठीक है। नहीं तो मैं भी, मैं खुद चाहता हूँ कि आप लोगों का टाइम काफ़ी ज़्यादा सेव करूँ मैं, इसलिए मैं आपके लिए टाइम ले लेता हूँ, क्वेश्चन में रिवीजन करा देता हूँ चीज़ों को, ठीक है दोस्तों, उसको आप अन्यथा मत लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। संसद की अनुमान समिति की अध्यक्षता और जीडीपी के मानदंडों को बदलने की सिफारिश किसने की है? तो संसद की अनुमान समिति की अध्यक्षता और जीडीपी के मानदंडों को बदलने की सिफारिश की है Murli Manohar Joshi, option B right है। देखिए भाजपा नेता जो है मुरली मनोहर जोशी की अध्यक्षता में संसद की अनुमान समिति ने सकल घरेलू उत्पाद का अनुमान लगाने के लिए मौजूदा मानदंडों को खत्म करने की सिफारिश की है, ठीक है। तो संसद की अनुमान समिति की अध्यक्षता और जीडीपी के मानदंडों को बदलने की सिफारिश मुरली मनोहर जोशी ने की है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अक्टूबर दो अठारह किस देश में स्थित दुनिया का सबसे बड़ा मछली बाजार फिर से खोला गया है? तो अक्टूबर दो अठारह में जापान स्थित दुनिया का सबसे बड़ा मछली बाजार फिर से खोला गया है, ठीक है।
यह बाज़ार पुराने आकार से दोगुना है, ठीक है। जापान की बात करें तो यहाँ की राजधानी है टोक्यो। जापान के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे। और जापान के बारे में आपको पहले ही बता चुका हूँ, जापान जो होता है एशिया में सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश है। और जो अगला ओलंपिक गेम्स होगा दोस्तों 2020 का, वो होगा टोक्यो, जापान की राजधानी टोक्यो में। ये फैक्ट आपको ज़रूर याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और रूस के बारे में बात करें तो रूस दुनिया का सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से। रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, रूस की राजधानी है मास्को, और जो मास्को है राजधानी रूस की, मास्कोवा नदी के किनारे बसा है। चीन की बात करें तो चीन की राजधानी है बीजिंग। चीन के वर्तमान जो राष्ट्रपति हैं वह शी जिनपिंग, ठीक है। ये फैक्ट भी आपको याद रखना, अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। निम्नलिखित में से किस देश ने 11 से 27 अक्टूबर 2018 के दौरान भारत के साथ कारपेट नामक संयुक्त नौसेना गश्त अभ्यास आयोजित किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंडोनेशिया, ठीक है। देखिए, भारतीय नौसेना का I N S कुलिस और नौसेना के समुद्री गश्ती विमान डोर्नियर इंडोनेशिया के बेलवान बंदरगाह में इंडो इंडो कारपेट के बत्तीसवें संस्करण के उद्घाटन समारोह के लिए पहुंचे हैं, ठीक है। इंड इंडो कारपेट यानी इंडोनेशिया, इंडिया और इंडोनेशिया कारपेट के बत्तीसवें संस्करण के उद्घाटन समारोह के लिए पहुंचे हैं, ठीक है। इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? जकार्ता। और इंडोनेशिया में भी हाल ही में एशियन गेम्स हुआ है, ठीक है। तो जकार्ता और पोलेमबैंग में हुआ है, ठीक है। और पैरा एशियन गेम्स भी यहाँ पे हुआ है अभी हाल ही में। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। और एशियन गेम्स से रिलेटेड मैं वीडियोस बना चुका हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, जस्ट यहाँ पे आई कार्ड पे यहाँ पे ऊपर प्ले होगी, आप क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दक्षिण पूर्व एशियाई देश ने अक्टूबर 2018 में कैपिटल पनिशमेंट को खत्म करने की घोषणा की है? हालांकि ये क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन रिवीजन करा रहा हूँ, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है मलेशिया। कैपिटल पनिशमेंट यानी मौत की सज़ा, मृत्युदंड। कैपिटल पनिशमेंट यानी मौत की सज़ा, जिसे मृत्युदंड भी कहा जाता है, मलेशिया में मंत्रिमंडल इसे समाप्त करने का निर्णय लिया है। संचार और मल्टीमीडिया मंत्री जो है गोविंद सिंह देव ने कहा कि इस सज़ा के प्रति देश में भारी विरोध देखते हुए सरकार ने इसे समाप्त करने का फैसला किया है, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो अठारह में भारत की रैंक क्या है? भारत कौन सी स्थिति है, इसमें कौन सा स्थान मिला है? 103 ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो अठारह में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है 103। देखिए आपको बता दें कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स ने ताज़ा आंकड़े जारी किया है, इसमें पता चला कि भारत 2018 में सर्वे में शामिल विश्व का 119 देशों में 103 स्थान पर है, ठीक है, वन जीरो थर्ड। चलिए, और इससे अलावा मैं इंडेक्स से रिलेटेड भी वीडियोस बना चुका हूँ, कुछ लोग कमेंट कर रहे थे तो यहाँ पे आई बटन पे अभी जस्ट यहाँ पे आएगी लिंक, क्लिक करके आप देख सकते हैं, पूरा उसमें कवर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का नया सॉलिसिटर जनरल कौन है?
तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का नया सॉलिसिटर जनरल बन गए हैं तुषार मेहता। तो आपको बता दें कि अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता को भारत के सॉलिसिटर जनरल के पद पर नियुक्त किया गया है और तीस जून 2020 तक इस पद पर रहेंगे। सॉलिसिटर जनरल के बारे में आपको पहले बता चुका हूँ कि अटॉर्नी जनरल से नीचे भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होते हैं। तीन साल की नियुक्ति अवधि के लिए इनकी नियुक्ति की जाती है। राष्ट्र और बता दें कि वर्तमान में तुषार मेहता हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे अटॉर्नी जनरल की, महान्यायवादी की, कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों अलग है। भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है अटॉर्नी जनरल, महान्यायवादी, ठीक है, हिंदी में महान्यायवादी, तथा भारतीय उच्चतम न्यायालय के सरकार का प्रमुख वकील होता है। भारत का राष्ट्रपति नियुक्त करता है महान्यायवादी को। और वर्तमान में कौन है अटॉर्नी जनरल? वो है के के वेणुगोपाल, ठीक है। तो भारत का नया सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने लास्ट वीडियो में पूछा था क्वेश्चन कि इस शहर में देश का पहला इंडिया इजराइल इनोवेशन सेंटर खोला गया, खोला गया था बेंगलुरु में। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन है, युवा ओलंपिक खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई? गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि आपने कल पिछली वीडियोस देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी है दोस्तों तो जस्ट यहाँ पे अभी इंड स्क्रीन में प्ले होगी, इसको ज़रूर देख लें, बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे प्ले होगा नई नियुक्तियों से रिलेटेड जितनी अपॉइंटमेंट हुई अभी हाल ही में, सारी वीडियोज़ मैं बना चुका हूँ, यहाँ पे जस्ट इन स्क्रीन में आएगी, आप देख सकते हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। और दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लें, वहाँ पे Pdf notes शेयर करता हूँ। वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक करके उत्साहवर्धन जरूर किया करें। लाइक भी नहीं करते आप लोग, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। फटाफट लाइक कर दीजिए, इक्कीस हज़ार लाइक्स है, ध्यान में रखते हो फटाफट टारगेट जरूर पूछे। दोस्तों इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, इतनी मेहनत करता हूँ आपके लिए, आप एक क्या आप लाइक नहीं कर सकते। साथ ही साथ कमेंट जरूर किया करें, डिटेल में लिखेंगे आप लोग पूरी जानकारी युवा ओलंपिक गेम्स के बारे में, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।